नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर पड़ताल दुनिया भर की। एक युद्ध किस तरह से समीकरणों को बदलता है, किस तरह से ईयू के समिट पर यूक्रेन युद्ध हावी होता है और अनगिनत समीकरण सामने आते हैं, ठीक उसी तरह से हमें दिखाई देता है भूकंप का भयावह, दिल को दहलाने वाला नजारा जो चल रहा है इस समय तुर्की और सीरिया में। 16,000 से अधिक मौतों की खबर है और हम सब जानते हैं जिस तरह से ये विभीषिका हुई है, संख्या बढ़ सकती है। आखिर किस तरह से देखा जाए, क्या बड़े परिवर्तन जमीन के नीचे हो रहे हैं और इसका राजनीतिक रिश्ता क्या है। दूसरा मुद्दा जिस पर हम चर्चा करेंगे, जिस पर पूरी दुनिया निगाह गड़ा कर बैठी हुई है, वह है एक गुब्बारा। जी हां, एक गुब्बारा जिसने अमेरिका को परेशान किया, अमेरिकी राष्ट्रपति को एड्रेस करने के लिए मजबूर किया और बताने के लिए मजबूर किया कि यह गुब्बारा चीन का जासूसी गुब्बारा है। देखिए इस गुब्बारे की असली कहानी। चलिए हमारे साथ बात करते हैं प्रबीर पुरकायस्थ से। प्रबीर, दुनिया इस समय भीषण विभीषिका देख रही है तुर्की और सीरिया में, खासतौर से तुर्की से जो भूकंप आया, जिस तरह से 16,000 से अधिक मौतें हो चुकी हैं, आशंका है ये संख्या और बढ़ने की। ये जो विभीषिका है इसे हम वैज्ञानिक तौर पर कैसे देखें, क्योंकि यह इलाका पूरा जो बता रहे हैं पिछले 10 साल में सबसे बड़ी विभीषिका है भूकंप से जो दुनिया में देखी है।
हाँ देखिए, भूकंप और जगहों पे भी होती है, यहाँ पर भी हुई है, हिंदुस्तान में भी हुई है, गुजरात की अर्थक्वेक हुई थी, कश्मीर का हुआ, पाकिस्तान हिंदुस्तान दोनों को मिला के हुआ।
कश्मीर का भी हुआ,
तो भूकंप और भी जगहों पे हुए हैं, बड़े-बड़े भूकंप हुए हैं, पर पिछले 10 साल में ये सबसे बड़ा भूकंप हमको देखने को मिल मिल रहा है। मौत की संख्या को अब देख अगर देखें, और ये भी आपकी बात सही है कि मौत की संख्या और बढ़ने वाली है, क्योंकि जैसे लोग जाएंगे रेस्क्यू करने के लिए, जो दबी हुई जहाँ पर है लोग हैं, वो कुछ ज़्यादातर तो अभी उनके शायद मौत हो चुकी है, पर कुछ ज़िंदा भी मिलेंगे। तो इसको जब प्रक्रिया जारी है वो और भी आगे जाएगी, तो और भी मौत का हमें मिलेगा, खबर मिलेगा, क्योंकि अभी हमें मालूम नहीं और कितने मौत हुई है, अभी भी दबे पड़े हैं या निकल गए हैं वो मालूम नहीं है।
हाँ, ये खबर मिलेगी,
तो ये हर भूकंप पे होता है कि हताहत की संख्या मालूम पड़ता है कुछ देर बाद, पर ये देख सकते हैं शुरू हुआ था चार हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार, अब सोलह हज़ार पे पहुंच चुकी है।
जी।
तो भूकंप होती क्यों है उसके मैं बहुत ज़्यादा वैज्ञानिक विश्लेषण तो नहीं करूँगा कि वो इसका जगह नहीं है इसको करने के लिए, पर तुर्की एक ऐसा देश है जहाँ काफ़ी भूकंप देखता है, क्योंकि जिसको कहते हैं टेक्टोनिक प्लेट की जो बात होती है, जो हमारी पूरी दुनिया कुछ प्लेट्स के ऊपर टिकी हुई है, देश जितने हम हम हैं, तो वो प्लेट्स की थोड़ा बहुत आगे पीछे चलना होता है। जैसे इसीलिए कुछ जगहों पर आपको देखेंगे ज़मीन ऊपर हो जाती है, मतलब पर्वत पहाड़ ये सब निकल के आती है।
जी।
तो ये टर्की में भी वो कहते हैं अरेबियन प्लेट और जो you, Eurasian plate है उसके बीच में टक्कर है, और इसीलिए टर्की एक ऐसा जोन में है जहाँ पर अर्थक्वेक्स ज़्यादा होने की संभावना होती है। पहले भी हुई है और अभी इतनी बड़ी अर्थक्वेक हुई,
और बड़ा होने के बाद भी लगातार हम देख रहे हैं, जो मैप में भी दिख रहा है कि आफ्टर इफेक्ट्स अभी भी चल रहा है।
इफेक्ट्स अभी भी चल रहा है। तो आप देख सकते हैं कि मैप्स ने आपने जिक्र किया, अच्छा किया, उसमें देखेंगे प्लेट्स जो है उसकी लाल रंग में उसकी निशान है कि ये प्लेट्स हैं जिसकी आगे पीछे चलने से ये कुछ जगहों पर ऊपर, कुछ जगह ऊपर जाती है, कुछ जगह नीचे जाती है।
जी।
और इसके लिए अर्थक्वेक्स, भूकंप जो है, जब इसके टेंशन रिलीज होता कहते हैं तब भूकंप होती है।
जी।
और टेंशन रिलीज करने का पद्धति है कि एक ऊपर चढ़ जाता है दूसरे प्लेट के ऊपर, तब जो है इसका चाहे दो फीट हो, तीन फीट हो, पाँच इंच हो, उसके जो टेंशन से निकलते हैं उसका वजह से काफ़ी उस, उस इलाके में काफ़ी भूकंप होती है।
और इसका रिक्टर स्केल भी बहुत ज़्यादा था,
और रिक्टर स्केल में ये सात सेवन पॉइंट एट और दूसरा एपिसेंटर जो है सेवन पॉइंट फाइव है, दोनों एपिसेंटर आप देख सकते हैं।
एट नाइन।
ये पिछले दस साल में सबसे ज़्यादा बड़े भूकंप हैं, तो इसलिए ये इस पर हताहत भी हो रहे हैं। और टर्की काफ़ी घनी उसका घनी बस्ती है, लोगों काफ़ी डेंस पॉपुलेशन है। सीरिया के भी डेंस पॉपुलेशन है। सीरिया में मौतें, हालांकि भूकंप इतने बड़े तरीके से नहीं हुआ, पर सीरिया में क्योंकि युद्ध चल रहा है वहाँ पर, यह युद्ध है जिसपे टर्की भी शिरकत किया है, दूसरे अमेरिका की सेनाएं भी वहाँ रही है, कुर्दिश ताकत भी वहाँ पर लड़ाई में है।
जी। और मुझे लगता है अगर दर्शक ये सीरिया वाला मैप देखें भी तो भी अंदाजा होगा कि किस तरह से अलग-अलग ढंग के शासन सीरिया में चल रहे हैं।
हाँ, अगर आप देखें तो कुछ जगहों पे कुर्दियों की शासन है, ठीक है ना, उसका पीकेके का जो है, क्या कहेंगे फ्रेंडली पार्टी उनका जो है वहाँ पर, वो कुर्दिस्तान कुर्दो कुर्द इलाके में है, तो कुर्द बहुल इलाके में उसकी बोलबाला है इस वक्त।
कुर्दों कुर्द बहुल इलाका जो है।
इदलिब की इधर अगर आप देखेंगे सीरिया के अंदर, तो वो इस्लामिस्ट्स के हाथ में है, जो कि सीरिया की सरकार के खिलाफ बहुत दिन से आर्म स्ट्रगल एक हिसाब से कह रहे कर रहे हैं। और उसमें वो अपना हक जो क्या कहते हैं शासन चलाने के वक्त ये भी कहते हैं कि क्रिश्चियंस और जो शिया है उनको हम इंसान का पूरा दर्जा नहीं देंगे, तो वहाँ अगर उनको रहना है तो उनकी पूरी अधिकार नहीं, नागरिक अधिकार नहीं होगी।
पूर्ण पूर्ण नागरिक के तौर पे उन्हें नहीं देखते हैं।
अब नहीं रह गए और उस पर बहुत सारे ऐसे घटनाएँ हुई जिसमें इनकी काफ़ी मौतें भी हुई है। तो इसीलिए ये तो एक अलग किस्म का है। टर्की का उसमें एक बहुत बड़ा हाथ रहा कि इडलिब जो जगह है जहाँ अभी भी सीरिया की केंद्रीय सरकार के पास नहीं है, उसको इदलिब इन, इन शासक शासन को वहाँ पर टर्की ने समर्थन किया है। हालाँकि इस वक्त समझौते के ओर शायद जा रहे थे रशिया, ईरान, सीरिया, टर्की बैठ के इन जगहों के क्या होगा इसकी बातचीत चल रही है, अभी तक पूरा नहीं हुआ है, पर अभी भी इडलिब इलाके में इनकी केंद्रीय शासन सीरिया की नहीं चलती। वहाँ पर वहाँ पर बाहर से एड आ सकती है क्योंकि उन पर कोई sanctions नहीं लगाया है अमेरिका ने।
जी, क्योंकि एक ये मैं आपसे थोड़ा सा बाद में जानना चाहूँगी। मैं खाली एक चीज़ जो पहले जानना चाह रही थी, तुर्की में जो इतना बड़ा भूकंप आया जिसका एपिसेंटर जिस इलाके में है, वो एक पुरानी सभ्यता से भी उसका रिश्ता है जो नक्शे में भी अगर हम देखें।
हाँ, गाजियांटेप कासल रहा है वहाँ पर, पुरानी कासल है, वो ढह गई है इस भूकंप में। वो रोमन वक्त के इसके बाद भी बनाया था उसको, तो वो इस 2000 साल डेढ़ हज़ार साल की जो इतिहास है वो ढह गई है वो कासल इस भूकंप में। पर उससे और भी जो इंटरेस्टिंग जो चीज़ें हैं जो आप जिक्र कर रहे हैं, गोबेकली टेप टेपे करके एक जगह है जहाँ पर नियोलिथिक सभ्यता का शायद नीम वहाँ से शुरू होता है। आज उस पर नहीं जाएंगे, अलग रास्ता है।
जी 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 हाँ।
पर मैं जो कहना चाहता था, जहाँ पर जंग चल रही है, सिविल वॉर चल रही है सीरिया में, वहाँ पर अभी भी बहुत सारे ऐसे मकान है वो डैमेज्ड है। वो
जी, शायद यही वजह है कि सीरिया में बड़े पैमाने पर, क्योंकि वहाँ पर उतना तेज भूकंप का नहीं असर था, लेकिन वहाँ नुकसान होने की आशंका ज़्यादा जताई जा रही है। आ, शायद इसकी वजह यही होगी। और जो तस्वीरें भी आ रही हैं, जो बच्चों की तस्वीरें आ रही हैं, वीडियोस आ रहे हैं, वे बेहद मार्मिक हैं, क्योंकि वहाँ मदद भी नहीं पहुँच पा रही है।
देखिए, अभी भी टर्की में 9000 के अधिक मौत हो चुकी है और सीरिया में 3000 के अधिक मौत हो चुकी है, तो अभी भी संख्या टर्की में ज़्यादा है, पर कम भूकंप आते हुए भी तो अगर आप देखें इतना मौत क्यों हुई है, टर्की में मौत ज़्यादा हुई है समझ में आता है क्योंकि वहाँ पर तो एपिसेंटर रहा है, सबसे ज़्यादा बड़ा भूकंप वहीं आया है। टर्की में सॉरी सीरिया में इतना बड़े भूकंप नहीं हुए हैं, पर क्योंकि वहाँ पर इमारतें जो है, मकाने जो है वो कमज़ोर हैं, वो लड़ाई में के बाद रिपेयर नहीं हुए हैं, आधी वैसे ही पड़े हुए हैं, उसमें फिर भी लोग रह रहे हैं, इसीलिए वहाँ पर हताहत हुए हैं काफ़ी। पर अभी भी अगर देखें परसेंटेज के हिसाब से 75 परसेंट ज़्यादा टर्की में मौतों की खबर आई है, 25 परसेंट सीरिया में। अभी भी टर्की में संख्या ज़्यादा है, हताहत का काफ़ी ज़्यादा है, और वो स्वाभाविक भी है क्योंकि मुख्य भूमिकंप जो सबसे बड़ा पार्ट है भूमि भूकंप का, वो टर्की में हुआ है।
जी।
सीरिया में कम हुआ है, इसके बाद पैलेस्टाइन वगैरह में भी, लेबनान में भी असर आया है, पर वो भूकंप में बहुत ज़्यादा ऐसा नुकसान की खबर अभी तक नहीं
असर आया। जी, इसी से जुड़ा हुआ एक जो बहुत बड़ा सवाल है, जो बहुत कम पूछा जा रहा है, एक बड़ा हिस्सा ये मांग कर रहा है कि सीरिया पर जो अमेरिका ने sanctions लगा रखे हैं, जिस आपदा से सीरिया गुजर रहा है, उसमें वो sanctions हटा दे। और इसको लेकर जो तमाम मानवाधिकार की बातें करते रहे हैं, तमाम ह्यूमन राइट्स की और सपोर्ट की बात होती रही, एड की, उस दिशा में अमेरिका रत्ती भर पहल करता हुआ दिखाई नहीं दे रहा। क्यों?
है। सिर्फ अमेरिका नहीं, यूरोपियन यूनियन में भी, तो उनमें भी कहीं सीरिया के ऊपर सैंक्शन हटाने की कोई बात नहीं हो रही। हकीकत तो यह है कि सीरिया पे केंद्रीय सरकार पे sanctions है, जो इस्लामिक फोर्सेस जो आपने हमने डिस्कस किया इदलिब वगैरह जगहों पर उनकी प्रभाव है, वहाँ पर कोई सैंक्शन नहीं है। वाइट हेलमेट्स को पैसा तो फ्रांस यूके पैसा देता था, तो वाइट हेलमेट्स वहाँ पर वो कहते हैं कि हम तो यहाँ पर हॉस्पिटल वगैरह चलाते हैं, हम लोगों को रेड क्रॉस जैसा काम करते हैं, हालांकि ये हकीकत नहीं है, पर वो छोड़ देते हैं। तो इन इलाकों में अभी भी एड पहुंच सकता है, टर्की भी उसको मदद कर सकता है, पर सीरिया की वहाँ पर कोई इंटरनेशनल बैंक्स के ज़रिए आप पैसे नहीं भेज सकते, इसीलिए केंद्र वहाँ की जो केंद्रीय सरकार है सीरिया की, उसके पास एड पहुँचना बहुत मुश्किल है।
ना, क्योंकि लोग बता रहे हैं, जो खबरें हैं कि तेल तक नहीं है कि वो रेस्क्यू ऑपरेशन कर सके, गाड़ियां भेज सके, मदद के लिए लोगों को निकाला जा सके।
तो उसका यही है कि ईरान उसको मदद करता, रशिया उसको मदद करता, अभी भी करेगा, तो हकीकत है। पर अगर आप और हम पैसा भेजना चाहे नहीं कर सकते, पर टर्की में भेजना चाहे तो कर सकते, उसके लिए दरवाजे खुले हैं। तो ये एक बहुत आ, क्या कहेंगे घातक चीज़ है, क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय मदद चाहिए ये सभी कह रहे हैं, पर मदद पहुंचने का कोई तरकीब जो है बता नहीं पा रहे हैं। ये तो कुछ कुछ चंद देश ही उसको दे पाएंगे, दूसरे देश नहीं दे पाएंगे, क्योंकि बैंकिंग चैनल्स आप और हमारे लिए खुला नहीं है। तो ये तो एक ये है अनफॉर्चुनेट चीज़ है। पर उस पर मैं दोगलापन ये है कि शांति के लिए सीरिया टर्की बात करे, एड आने दे, ये सब कहा जा रहा है, लोग ये सब अपील करे जा रहे हैं, पर अमेरिका को कहना, कम लोग ही कह रहे हैं कि अमेरिका और यूरोप को कहना कि आप कम से कम टेम्परेरी रूप से सीरिया पे sanctions हटा लें, तो वो अभी भी उस तरह से जो बुनियादी बुनियादी सवाल मानवता के लिए,
जो बुनियादी काम होना चाहिए था, मानव मानवता के लिए, हाँ, मानवता के लिए बुनियादी काम होना चाहिए था, जो।
जो बुनियादी कदम इन देशों को भी उठाना चाहिए, और उसके लिए वो मांग भी वही कर रहे हैं जो कि वामपंथी कहेंगे दुनिया में, जो इन सब चीज़ों को खिलाफ ऐसे भी बात कर रहे हैं, कह रहे हैं कि साम्राज्यवादी युद्ध नहीं होना चाहिए दुनिया में, उनके तरफ से तो ये बातें आ रही है। पर और जो तथाकथित शांति चाहने वाले हैं वो नॉर्थ अमेरिका हो चाहे यूरोप में हो, वो आवाज़ उस तरह से सुनाई नहीं पड़ रही इनके अलावा, माने वामपंथी शक्तियों के अलावा और किसी किसी जगह से ये बात सुनाई नहीं।
जो बहुत दुखद है। जी। इसी बीच प्रबीर, जो दूसरी खबर है वो अपने आप में बहुत दिलचस्प आयाम लिए हुए है, जिस पे अमरीकी राष्ट्रपति काफ़ी समय उन्होंने व्यतीत किया। उन्होंने बताया कि चीन का बैलून, स्पाई बैलून था, वो यहाँ से यहाँ तक आया। इस पे तो आप बताएंगे ही और हमारे दर्शक भी नक्शे पे देखेंगे कि कहाँ से कहाँ तक पहुँचा। लेकिन जिस तरह से अमरीकी राष्ट्रपति बाइडन इस पर पूरा का पूरा समय और तवज्जो देते हैं और बताते हैं कि कितना बड़ा खतरा चीन है, ये बैलून है क्या, कहाँ से कहाँ पहुंच गया और चीन ने क्यों भेज दिया अमेरिका?
ये तो एक अजीब व गरीब स्थिति है कि जबकि हमारे पास बहुत सारे देशों के पास स्पाइड सैटेलाइट्स है, एयरक्राफ्ट है, रॉकेट्स है, तो एक बलून का क्या काम है जिसके वजह से इतना बवाल मचा हुआ है, जो आपने कहा कि बहुत बवाल मचा हुआ है। और उस पर एक प्रेसिडेंट अमेरिका का वो 40 मिनट एक बलून पे बात करे, ये तो गुब्बारा की बात करे, ये तो अजीब व गरीब चीज़ है।
हाँ, एक गुब्बारा जो फोड़ा गया।
<laughs> गुब्बारे के ऊपर इतनी बातचीत हो रही है। सवाल ये है कि पहली बात, अंतर्राष्ट्रीय कानून क्या है हाइट को लेके, क्योंकि एक देश के ऊपर से सैटेलाइट जाना लीगल है और बलून जाना लीगल नहीं है। इसका मतलब क्या है कि कोई हाइट है क्या जिसके पास, जिसके बारे में हम कह सकते हैं इस देश का राजनीतिक जियोग्राफिकल पहुंच उस हाइट तक होगा, तो सीमा मानी जाएगी।
तो यहाँ तक उसकी सीमा मानी जाएगी, इतने फिट तक।
जैसे हम समुंदर में कहते हैं कि 12 नॉटिकल माइल्स जो है हमारा टेरिटोरियल अधिकार है, तो इस तरह अगर हम कहें तो बलून की जब गया तो क्या अमेरिका का एयर स्पेस के अंदर से गया?
हम्म।
ये तो एक सवाल आता है। तो सबसे मज़ेदार बात है, मैं मज़ेदार ही कहूँगा क्योंकि इस किस्सा पे बहुत ज़्यादा सीरियसली लेना मुझे थोड़ा दिक्कत मुझे दिक्कत हो रही है, पर यह है कि साठ हज़ार फीट तक हमारा एयर स्पेस हमारे कंट्रोल में होगा, साठ हज़ार फीट तक, ये सभी मानते हैं।
साठ हजार फीट तक।
अब बलून गया अस्सी हज़ार से एक सौ बीस हज़ार फीट तक में गया है, नक्शे में जो दिख रहा है आपका दिखता है।
और जो ना, वो नक्शा जो ग्राफिक्स है वो बहुत इंटरेस्टिंग है, ध्यान से अगर लोग देखें तो पता चलेगा वो बीच में किस जोन में उड़ रहा था वो।
तो तो अगर वो हमारा एयर स्पेस नहीं है तो क्या अंतर्राष्ट्रीय एयर स्पेस है? वो भी नहीं है। उस पर भी कोई कानून या कोई ट्रीटी नहीं है, क्योंकि ये भी हम जानते हैं कि लोअर ऑर्बिट जो है, जियोसिंक्रोनस ऑर्बिट तो थोड़ा ऊपर होता है, उसके नीचे लो अर्थ ऑर्बिट करते हैं जिसपे बहुत सारे सैटेलाइट्स हैं, जैसे एलोन मस्क का सैटेलाइट्स है जो आपका इंटरनेट देने की बात कर, कर रही है यूक्रेन में जो इस्तेमाल, और वो काफ़ी इस तरह के सैटेलाइट्स वो छोड़ चुके हैं।
यूक्रेन के संदर्भ में जिस पे बात हुई।
They are low earth satellites, मतलब काफ़ी दूर नहीं है।
मतलब बैलून के ऊपर है, बैलून के नीचे है? मैं तो अभी खाली कोई चर्चा खाली बैलून की है,
नहीं, बलून के थोड़ा ऊपर है, बल, बलून के ऊपर है, बट जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट जो कहते हैं वो बहुत ऊंचा है, उससे कम है। तो ये सवाल है कि वो क्या इस तरह से वो जो लियो, जो आपका low orbit earth, low earth orbit satellites है, वो क्या हमारे जब जोन से गुजरता है हमारी परमिशन लेता है क्या?
सैटेलाइट्स हैं
नहीं लेता, क्योंकि वो मान के चल रहे कि हमारा वो एयर स्पेस हमारा नहीं है। तो कहाँ पर सीमा है, ये सबसे बड़ी बात है कि इस सीमा की किसी आज तक अंतर्राष्ट्रीय कानून इस पर लगा नहीं है। तो अगर चीन कहे हम तो उनके एयर स्पेस में नहीं था, या गलत होगा? गलत नहीं होगा। क्या सही होगा? सही भी नहीं होगा, क्योंकि कानून ही नहीं है। तो ये तो एक ग्रे एरिया तो इस पे बच जाता है।
जी,
दूसरी बात आप जो कह रहे हैं कि आज के तारीख पे आपने देखा होगा सैटेलाइट इमेजरी जो है इतना पावरफुल है कि आपको एक फीट छः इंच की माइन्यूट डिटेल्स भी उस सैटेलाइट इमेजरी में दिख, देखने को मिलता है। हमने यहाँ भी इसको दिखाया भी है, जब कोई घटना होती है, जैसे आपकी न्यूक्लियर प्लांट उसमें कुछ होता है तो हम दिखाते हैं क्योंकि वो उपलब्ध है, आसानी से मिल जाता है, सैटेलाइट इमेजरी इमेजरी है, कोई खरीद भी सकता है।
सैटेलाइट से मिल जाता है।
हालांकि हिंदुस्तान में खरीदने का रोक टोक है, उसकी बात मैं नहीं कर रहा हूँ, पर बहुत सारे कमर्शियल सैटेलाइट्स, कोई स्पाई सैटेलाइट नहीं, कमर्शियल सैटेलाइट, मिलिट्री सैटेलाइट्स नहीं, कमर्शियल सैटेलाइट से आपकी वो इमेजरी मिल जाती है। तो इतना बारीकी मिलने के लिए जब मिल जाती है तो एक बलून की क्या काम?
हाँ, फिर फिर चीन ने बैलून क्यों भेजा अमेरिका?
तो बलून का जो अभी भी मुख्य काम है, जो और कोई नहीं कर पाता है, वो है कि मेट्रोलॉजिकल स्टडी करना। आबो हवा की जो अध्ययन है उसको करने के लिए इंस्ट्रूमेंट चाहिए कि अलग-अलग जो आपके लेयर्स है उसमें हवा किस गति से जा रही है, किस दिशा में जा रही है। तो ये मेट्रोलॉजिकल स्टडीज़ के लिए अभी भी बलून्स की अहमियत है और इसी काम के लिए बलून्स दुनिया के सब देश इस्तेमाल करते हैं, सब देश इस्तेमाल हम भी करते हैं।
सब देश,
अब कितने, कितना दूर तक जाएगा, कितना बड़ा होगा और कितना उस पर गैस होगा वो अलग बात है, ठीक है ना।
क्योंकि इसने तो बड़ी यात्रा बड़ी दिलचस्प की है, जो काफी दूर गया है ये,
काफ़ी दूर गई है, काफ़ी दूर गया है ये बलून। तो सवाल ये है कि इस बड़े बलून का इस्तेमाल जाकि काफ़ी गैस रखता हो, तो इसीलिए काफ़ी दूर जा सकता है, होना चाहिए, उस पर कोई ट्रीटी होना चाहिए, उस पर कोई बातचीत होना चाहिए, उसकी बात नहीं हो रही है। ये बात हो रही कि बलून जो गया है इस पे ज़रूर कुछ इसका जासूसी का काम था।
जासूसी का काम है,
पर सवाल ये है जासूसी का क्या जो काम वो कर सकता है वो ही देख सकता है। हवा की गति क्या है, हवा की कॉम्पोजिशन क्या है, उसका मिलिट्री सिग्निफिकेंस मुझे समझ में नहीं आ रहा है। ज़मीन पे क्या है उसको देखने के लिए गैस गैस बलून नहीं चाहिए, उसके लिए इस तरह के गुब्बारे की ज़रूरत नहीं है। उसके लिए स्पाई सैटेलाइट्स इस इतना रेजोल्यूशन से देख सकती है जो इसके लिए हमें कोई बलून भेजने की ज़रूरत नहीं है।
गुब्बारे की जरूरत नहीं पड़ेगी।
तो मुझे तो लगता था एक ऐसी चीज़ इतना बड़ा बतंगड़ नहीं बनना चाहिए था, बात बतंगड़ इतना बढ़ती बढ़नी नहीं चाहिए था। ये दोनों देशों के बीच बीच अगर ये सब बातचीत चलती तो शायद बड़े आसानी से ये रिजॉल्व हो जाता कि इसको ऐसे आप करेंगे तो हमें बता दिया कीजिए और अगर आपसे कंट्रोल के बाहर होता है तो बता दीजिए कीजिए ताकि इस तरह से क्या पहुँच गया है क्योंकि ट्रैक करने की सबकी क्षमता ये है।
हम्म। कि यहाँ से यहाँ उड़ के यहाँ तक पहुँच गया है,
तो इसीलिए इस ये इस तरह बढ़ती नहीं, पर क्योंकि बढ़ा है इससे मुझे लगता है कि इसका मकसद कुछ और भी है। और
जिसकी ओर चीन ने इशारा किया है, क्या आपको लगता है वो?
नहीं, वो तो देखिए अमेरिका तो खास खुलेआम ये कह रहा है कि हमारा मुख्य प्रतिद्वंदी अभी चीन दुनिया में है, उसका मिलिट्री कंपटीशन है, इकोनॉमिक कंपटीशन है, जियो स्ट्रेटेजिक कंपटीशन है। हम रूस को मुख्य दुश्मन नहीं मानते, हम चीन को मुख्य दुश्मन मानते हैं।
जी,
और उसको साउथ चाइना सी और ताइवान और जापान, साउथ कोरिया लेके जो बातचीत चल रही है उस पर उनका नज़र तो साफ है कि उनके निशाने पे चीन इस वक्त है। सवाल है दुनिया में इस तरह के जंग जो देखने को मिल रहा है, चाहे यूक्रेन के लेके हो, नेटो और रूस के बीच में, और अगर इस तरह के फिर जंग चीन और रूस में, चीन और अमेरिका के बीच में शुरू होता है तो एशिया यूरेशिया दुनिया के लिए अच्छी खतरनाक है, क्योंकि ये गुब्बारा हो सकता है हमको थोड़ी सी उसमें मजाक की नज़रिए से हम उसको देखें, पर इसका टक्कर अगर इस तरह इस रास्ते पे जाता है कि लड़ाई की नौबत आ जाए तो मेरे ख्याल से हमें सबको सोचना पड़ेगा कि दुनिया बचेगी या इस लड़ाई से हम सब मरेंगे, क्योंकि जो शक्ति इन इन देशों की है, कोई जंग उनमें सीमित नहीं होगा, ये दुनिया में दुनिया को खत्म के तरफ ले जाएगा।
बहुत ही खतरनाक है, सबको चिंता का विषय है, खत्म की तरफ ले। बहुत बहुत शुक्रिया प्रभु। दोस्तों, जिस तरह की खबरें आती हैं, जिस तरह के मीम्स आते हैं और जिस तरह के वीडियोस आपके पास पहुंच रहे होंगे इस गुब्बारे को लेकर, इस गुब्बारे को किस तरह से मारा गया, क्या असली मकसद था जो हमने आपके साथ शेयर किया, शायद वह आप तक नहीं पहुंचा होगा इस तरह से। इसलिए बहुत जरूरी है विश्व कूटनीति में गहरी पकड़ के साथ चीजों को टटोलना, उनकी पड़ताल करना। देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए पड़ताल दुनिया भर की न्यूज़ क्लिक। शुक्रिया।